स्वागत है आप सभी का India News डिजिटल पर। आपके साथ मैं अंजलि मुदगल। कल से शादियों की सीज़न की शुरुआत हो गई है और शादियां मतलब हनीमून भी। हनीमून को लेकर देखिए लोग बहुत ज़्यादा कंफ्यूज रहते हैं कि अपना हनीमून कहाँ पर स्पेंड किया जाए, कोई ब्यूटीफुल सा डेस्टिनेशन हो, बजट फ्रेंडली डेस्टिनेशन हो। तो इस वीडियो में मैं आपको यही बताने जा रही हूँ। देखिए बहुत कंफ्यूजन इसको लेकर होता है कि हनीमून कहाँ मनाएं, भारत में किसी जगह पर मनाएं या फिर विदेशों में मनाएं। विदेशों को अगर ऑप्ट करते हैं तो फिर वो बहुत ज़्यादा महंगा पड़ता है। ऐसे में इस वीडियो में आप जानेंगे कि भारत में कौन-कौन सी वो जगह हो सकती है जहाँ पर आप अपना हनीमून मना सकते हैं। तो इसमें सबसे पहली <coughs> जो जगह आती है वो है जम्मू कश्मीर, <coughs> जिसे पृथ्वी का, जिसे धरती का स्वर्ग भी कहा जाता है। कश्मीर से बेहतर जगह कोई नहीं हो सकती अगर आप भारत में और बजट फ्रेंडली हनीमून देख रहे हैं। कश्मीर का पैकेज आप बुक करवा सकते हैं जो कि बहुत ज़्यादा महंगा आपको नहीं पड़ेगा। कश्मीर के बाद दूसरा नंबर आता है गोवा का, जहां पर आप ब्यूटीफुल सा सनसेट और सनराइज़ दोनों ही देख सकते हैं, बीच का भी लुत्फ़ उठा सकते हैं, अच्छी स्टाइलिश ड्रेसेस भी पहन सकते हैं। तो कश्मीर में हालांकि कुछ ठंड रहेगी, आपको आ, सर्दी महसूस होगी, लेकिन गोवा में मॉडरेट रहता है टेम्परेचर और वहाँ पर आप कई चीज़ों का लुत्फ़ उठा सकते हैं। ऐसे में कश्मीर, गोवा एक ऑप्शन है। गोवा के बाद केरल एक अच्छा ऑप्शन है जहाँ पर बहुत ज़्यादा ग्रीनरी, बहुत ज़्यादा पीस आपको देखने को मिलेगा। केरल को वेनिस कहा जाता है, पूर्व का वेनिस यानी कि पहले का वेनिस कहा जाता है। तो केरल भी एक अच्छा ऑप्शन हो सकता है। यहाँ पर दिल्ली एनसीआर में अगर आप रहते हैं या फिर नॉर्थ के किसी स्टेट में रहते हैं तो फिर आपको फ़्लाइट से केरल जाना पड़ेगा। केरल के अलावा राजस्थान एक बहुत खूबसूरत जगह हो सकती है जिसमें राजधानी जयपुर है, उदयपुर है, जहाँ पर आप अपना हनीमून मना सकते हैं। महलों और रेगिस्तान की भूमि राजस्थान जो कि बेहद खूबसूरत है। राजस्थान के अलावा एक अच्छा ऑप्शन आपके सामने हिमाचल प्रदेश भी है। आ, सर्दी का चूँकि वक्त है, ऐसे में आपको हिमाचल प्रदेश में ऊंची ऊंची चोटियाँ बर्फ़ से ढकी हुई दिखेंगी, पहाड़ आपको बेहद खूबसूरत वहाँ पर दिखेंगे। इसके अलावा हरी भरी चोटियाँ, नदी नाले, ये सब आपको बेहद खूबसूरत नज़र आएंगे। पूरा नेचर का एक बेहतरीन नज़ारा आपको हिमाचल प्रदेश में देखने को मिलेगा। हिमाचल प्रदेश के अलावा अंडमान और निकोबार भी हो सकता है जहाँ पर आप स्पोर्ट्स एक्टिविटीज़ का लुत्फ़ उठा सकते हैं, चाहे वो स्कूबा डाइविंग हो या फिर अलग अलग कोई भी स्पोर्ट्स एक्टिविटी हो, जहाँ पर बेहद साफ़ पानी आपको नज़र आएगा और मालदीव्स जैसा लुक आपको अंडमान और निकोबार में देखने को मिलेगा। इसके अलावा दार्जिलिंग भी एक जगह हो सकती है। दार्जिलिंग पहाड़ों की सबसे प्रसिद्ध जगहों में से एक है जहां पर आप अपना हनीमून सेलिब्रेट कर सकते हैं। ये वो जगहें मैंने आपको बताई हैं जो कि भारत में प्रसिद्ध हैं, जहां पर बजट फ्रेंडली हनीमून आप आसानी से सेलिब्रेट कर सकते हैं।